हाई दोस्तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने आउटलुक में आईपी कि थो एड्रेस बुक को एड्ड करें जैसे कि बहुत सारी बड़ी-बड़ी कमपनियां होती हैं जो अपने एड्रेस बुक को सर्वर पर रखती है यह देखे मेरे पास आउटलुक 2010 है तो यह जो मैं सेटिंग बता रहा हूं यह सेटिंग सब पर काम करती है सेबं ओटेन ओ थर्टिं शिष्टिं सब पर एड्रेस बुक में अभी यहां पर इस यह दिखे आईपी नहीं है कोई भी आईपी सर रवर नहीं है एड्रेस बुक तो यह देखिए फाइल पर जाएंगे फाइल पर क्लिक करके एकाउंट शेटिंग एकाउंट शेटिंग पर फिर इस पर क्लिक करेंगे यह देखिए यहाँ पर आगए एकाउंट शेटिंग पर हम लोग यहाँ पे सारी reflecting के की जाती है। धिखे звон देखिए address book है। यहाँ पे address book दे decor मेरे SS जहां पे आप लोग का address book है जिस भी server पे आप लोग के address book है तो उसका IP चाहिए ये मैं IC डाल दे रहा हूँ सिर्फ आप लोग को बताने के लिए ये IP आप लोग को नहीं डालना है तो यहां पे आपका server name होना चीए या IP होना चीए जो भी यहां पे अपना user name और password डालना है तो user name पाशवर्ड आप लोग को मालू होगा जो डोमेन में काम करते हैं डोमेन उनमें उनकी laptop या PC रहता है उनको मालू होगा मेरा user name और पाशवर्ड क्या है कभी कभी वो लोग यूज करते रहते हैं देखिए यहां पे अभी यहां more setting पे क्लिक करेंगे देखिए user name पाशवर्ड यह आपको कैसे मालूम पढ़ाएगा कभी कभी जो फर्स टाइम कभी कभी एड करते हैं पन्फिगर करते हैं आउट लूप तो आईटी वाला आपका यह सेटिंग करके देता है मेल सर्वर होता है जे खुद का सर्वर रहता है तो वहीं करते हैं देखिए more setting पे क्लिक करके जाएंगे ओके यह देखिए आपका आईपी हो जाएगा सर्वर का और यहां पे आपको पोर्ट डालना है जो भी या आपके दूसरे के किसी में रहेगा यह देखिए अगर आप लोग काम करते हैं किसी जगह पे तो आप किसी दूसरे से अपने बाजुवाले से पूछ सकते हैं कि यह क्या है उसके outlook में यह setting चेक कर लें अगर आप में address book नहीं आ रहा है ज़सा सर्च नहीं हो रहा है कोई address तो आप अपने बाजल वाले से पूछ सकते हैं उसकी setting यह step करके और port ध्यान से changes करें यह देखिए मेरा यह हो गया है तो अभी आपको close करना है फिर उसके बाद start करना है जो जो बताया हो इससे setting करेंगे तो proper हो जाएगा थैंक्स पार वाचिंग इस वीडियो